बच्चा लोग कैसन बा, हम लोग पढ़े वाला बाड़ी एक और चैप्टर बा, तो इसका नाम का बा, ये बा अध्याय 10 प्रकाश परावर्तन तथा अपवर्तन। और इसी का हम लोग क्या पढ़ने वाले हैं, MCQ को पढ़ने वाले हैं। तो सबसे पहले क्या कर लो, जाकर के चैप्टर को बढ़िया से पढ़ लो, दिमाग में एकदम डाल दो, उसके बाद सब कॉन्सेप्ट एकदम क्लियर हो जाएगा। उसके बाद MCQ टेस्ट देने आना, ऐसे ही नहीं टुकुर टुकुर तकले है आके बैठ गए इसे देख रहे हैं, कुछ बुझा ही नहीं रहा है। अरे कैसे बुझाएगा, बुझाने के लिए पहले पढ़ा रहेगा तब ना बुझाएगा। तो देखो यहाँ सबसे पहले क्वेश्चन, जो जो बच्चा पढ़ा है एकदम खटाखट आंसर मारेगा। देखो पान, पानी में आंशिक रूप से डूबी पेंसिल के मुड़े होने की घटना किस चीज का परिणाम है, परिणाम है कि यदि पानी में पेंसिल को डाल देंगे तो वो क्या होता है, थोड़ा मुड़ जाता है। तुम देखोगे ना इसे तो मुड़ल मुड़ल दिखेगा, सीधा सीधा नहीं दिखेगा। तो वो किस चीज का परिमाण होता है, मतलब परिणाम होता है भाई, किस चीज का रिजल्ट होता है। तो इसका आंसर दो, प्रकाश का व्यक्ति व्यतिकरण, प्रकाश का परावर्तन, अपवर्तन और विवर्तन। क्या होगा आंसर वा? यस, ये होगा प्रकाश का अपवर्तन। बहुत बढ़िया, जो जो बच्चा लोग आंसर दिया है इसका मतलब वो कुछ पढ़ता लिखता है, ऐसी नहीं नौटंकी करते रहता बैठ के खाली टाइम पास करते रहेंगे। अब बोलेंगे कि सरवा को बुझे, सरवा को पढ़ाना ही नहीं आता है, मास्टरवा को एकदम बकलेल है मास्टरवा। अरे मास्टरवा का लग रहा है। यहाँ देखो, तो यहां पर तुम एकदम क्लियर देख सकते हो कि ये जो पेंसिल रखा हुआ है वह टेढ़ा नजर आ रहा है, बेंड नजर आ रहा है, झुकी हुई नजर आ रही है। काहे? प्रकाश के अपवर्तन के कारण। तो क्वेश्चनवा का आंसरवा दो कि प्रकाश का अपवर्तन का होता है। जब प्रकाश एक माध्यम से दूसरे माध्यम में गमन करती है तो वह अपना पथ को बदल देती है, अपने रास्ते को बदल देती है। इसी को क्या कहते हैं, प्रकाश का अपवर्तन कहते हैं। पढ़े हो कि नहीं पढ़े हो? तो जल्दी जल्दी आंसर करो कि जब प्रकाश विरल माध्यम से सघन माध्यम में जाती है तो किस ओर मुड़ती है? यस, अभिलंब की ओर मुड़ती है। और जब सघन माध्यम से विरल माध्यम में जाएगी तो प्रकाशवा केने जाएगा? अरे केने जाएगा प्रकाशवा? तो प्रकाशवा जाएगा केने? यस, अभिलंब से दूर भागेगा। सघन माध्यम से विरल माध्यम में जाएगा। जैसे मान लो ये पानी था, पानी हो जाएगा सघन माध्यम, तो इससे जब दूर जाएगा तो ये क्या होगा? यस, ये क्या होगा? अभिलंबवा से दूर भागेगा। तो ये दो क्वेश्चन और यहां पर बन जाता है। तो एक और क्वेश्चन में बना ही देते हैं, तो तुम्हारे लिए तुम्हारा भाषा सीख लिए हैं ताकि तुमको बुझाए, समझ में आए, और तुम अच्छा अच्छा कमेंटवा कर दो और लाइकवा ठोक दो और यहाँ देखते जाओ, आंसरवा भी कर दो। क्वेश्चन क्या बोलता है? क्वेश्चन बोलता है कि क्यों, आखिर क्यों प्रकाश का जो ये चाल है वह प्रकाश जो है वो अपवर्तित क्यों होता है? मैंने आंसर भी बता दिया, प्रकाश अपवर्तित क्यों होता है। क्वेश्चन बोल रहा है कि प्रकाश एक माध्यम से दूसरे माध्यम में जब गमन करती है तो उसमें अपवर्तन क्यों होता है। इसका उत्तर यह है, अपवर्तन इसलिए होता है क्योंकि प्रकाश के चाल में परिवर्तन हो जाता है। आंसर क्या है? क्योंकि प्रकाश की चाल में क्या होता है? परिवर्तन होता है। चलो और क्वेश्चन हम लोग देखते हैं। किसी लेंस की क्षमता और उसकी फोकस दूरी में क्या संबंध है? देखो वीवीआई क्वेश्चन है, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। लेंस की क्षमता यह समझ लो कि एकदम महा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन होता है हर चीज के लिए। तो लेंस की क्षमता P है, ये क्या है बच्चा लोग? P। तो लेंस का जो क्षमता P है वह क्या होता है? एक बटा एफ होता है। जिसने भी आंसर किया है बहुत बढ़िया किया है कि P बराबर क्या होता है? एक बटा एफ होता है। ध्यान देने वाला बात है, यहाँ जो F है वही है फोकस दूरी, फोकल लेंथ, और वो क्या होता है? मीटरवा में होता है, मीटर में होता है। जैसे कभी सेंटीमीटर में दे देगा एग्जाम में तो तुमको क्या करना होगा, उसको मीटर में बदल लेना होगा, तब ई जाके क्वेश्चन बनेगा। देखा कितना स्टाइल है, एकदम स्टाइलिश पढ़ाई करो, स्टाइलिश। कोई देखबे नहीं करता है वीडियो तो स्टाइलिश पढ़ाएंगे बाबा, स्टाइलिश पढ़ाएंगे तो देखते हैं कितना लोग देखता है। गाली गलौज नहीं। यहां देखना, लेंस की क्षमता का एसआई मात्रक क्या होता है। मजा आ रहा है पढ़ने में? मजा तब आएगा जब तुमने पहले चैप्टर को पढ़ा होगा। यदि पहले चैप्टर को नहीं पढ़ा है तो तुम तुरंत भागोगे, एकदम लोटिया लेके भागोगे कि अरे ये क्या मास्टर वह पढ़ा रहा है, गुज-, का तो बोल रहा है गुजुर बुजुर, बुझ ही नहीं रहा है। अरे कैसे बुझाएगा, ये पूरा चैप्टर से ना क्वेश्चन है, कैसे बुझा जाएगा। लेंस का ऐसा ही मात्रा क्या होता है? डायोप्टर। तो बहुत सारे बच्चे होते हैं सिर्फ MCQ को लेके बैठ जाते हैं, कुछ कॉन्सेप्ट है ही नहीं है तो क्या बुझाएगा, क्या बुझाएगा, कुछ नहीं बुझाएगा। क्या मात्रक था? डायोप्टर था, याद रखना। लेंस की क्षमता का मात्रक होता है डायोप्टर। भी भी आई क्वेश्चन है, भी भी आई क्वेश्चन है, एग्जाम में यही सब क्वेश्चन पूछता है। निम्न में से किसका मात्रक डायोप्टर है? तो लेंस का नाभि है, ई का लिख रहा है, लेंस का फोकस दूरी है, लेंस का क्षमता है। अभी तुरंत पढ़ा दिए। तो ये सारा क्वेश्चन क्षमता वाला बच्चा लोग एकदम याद कर लेना, बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। ये देखो, ये दाढ़ी बनाने वाला, दाढ़ी खखोरते हैं ना, खसर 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 दाढ़ी जो बनाते हैं उसमें वो दर्पण रखते हैं, ऐसे ऐसे चमकते रहते हैं। जाते हो ना सैलून में पूरा एकदम हीरो बन के, तो वहां पर जो बड़का, अच्छा ये छोटा वाला छोड़ो, जो बड़ा सा दर्पण लगा रहता है वो कौन दर्पण रहता है? तुम लोग में से नब्बे बच्चे लोग बोलेगा कि सर वो समतल दर्पण होता है, लेकिन तुम एकदम गलती हो, फुल गलती हो, क्योंकि वो समतल दर्पण नहीं होता, वह क्या होता है? अवतल दर्पण होता है, जिसका फोकस दूरी बहुत बड़ा होता है, फोकस दूरी बहुत बड़ा होता है। तो तुम जब सामने होते हो अवतल दर्पण के, तो यहां पर तुम हमेशा उसके फोकस और पी, पी और फोकस के बीच में ही कहीं ना कहीं रहते हो, इसलिए तुम्हारा जो प्रतिबिंब है वो बड़ा बनता है और साथ ही साथ क्या होता है, सीधा बनता है। तो यहां से क्वेश्चन तुम्हारा आ जाएगा। बहुत सारे क्वेश्चन है बच्चों, इतने सारे क्वेश्चन है, यदि तुमने चैप्टर को पढ़ा है ना तो मजा आ जाएगा, और नहीं पढ़ा है ना तो एकदम टाइम पास लगेगा, ठीक है। तो यहां से क्वेश्चन होगा कि बताइए कि जो अवतल दर्पण में यहाँ हम लोग यूज कर रहे हैं किस चीज के लिए, देखने के लिए मुंह को, कान को, नाक को, आंख को, चेहरा को, ओकरा ला उसके लिए क्यों यूज कर रहे हैं? क्योंकि बड़ा फेस दिखता है। फेस क्या दिखेगा? बड़ा, और फेस बड़ा दिखेगा तब उसी के लिए हम लोग क्या करेंगे, यहां पर इसका उपयोग करेंगे। अब चलो, निर्गत किरण तथा अभिलंब के बीच के कोण को क्या कहते हैं? अब ये निर्गत किरण और अभिलंब ये कहां से आ गया? या यदि तुमने पढ़ा है तो बता भी सकते हो। आपतन कोण, परावर्तन कोण, निर्गत कोण और इनमें से कोई नहीं। जिसका आंसर क्या है? निर्गत कोणवा। क्या आंसर है? निर्गत कोणवा। तो यहां देख भी सकते हो तुम, यहां देखना, यही है आपतित, ये है अपवर्तित और ये है निर्गत। तो ये अपवर्तित किरण है, परावर्तित किरण नहीं है। क्या बता सकते हो क्यों परावर्तित किरण नहीं है? क्योंकि अपवर्तन हुआ है भैया, यहां अपवर्तन हुआ है, तो इसको क्या बोलेंगे? अपवर्तित किरण। और अपवर्तित किरण और उसके बाद ये क्या है? ये है निर्गत किरण। तो जो निर्गत किरण है, ये देखो, यही है निर्गत किरण, दिख रहा है ना, ये देखो निर्गत किरण। तो बोलता है कि इनके बीच का यदि कोई यहां पर कोण बन रहा है <clears throat> तो उसको क्या कहेंगे? तो निर्गत कोण कहेंगे। क्या बोलेंगे? निर्गत कोण कहेंगे। तो एक क्वेश्चन यहां बता सकते हो, यहां से क्वेश्चन वहां आ सकता है। क्या क्वेश्चन वहां आ सकता है कि यदि ये किरण जो आ रहा था वो सीधे निकल जाता और ये जो अपवर्तन के बाद ये जो किरण निकला है, उन दोनों में क्या रिलेशन होगा? यस, वो दोनों होंगे बच्चा लोग। इसका आंसर वह है कि वो दोनों होते हैं पैरेलल, यानी कि वो समानांतर होते हैं। देखो ये जब जाएगा तो ये और ये वाला क्या होगा? समानांतर होगा। ये भी क्वेश्चन पूछ सकता है। तो देखो क्वेश्चन बहुत सारा पूछ सकता है। ऑब्जेक्टिव का मतलब है हर एक पॉइंट पर एकदम महारत हासिल होना चाहिए, तभी आप ऑब्जेक्टिव हुआ को कर पाएंगे, नहीं तो बैठल रह जाएंगे, दोसर के ताकत रह जाएंगे, कुछ नहीं बुझाएगा, ठेंगा आएगा नंबर, ठीक है, दूसरा को खाली गरियाते रह जाएंगे, ए, सरवा को पढ़ाना ही नहीं आता है।
मास्टरवा को पढ़ाना ही नहीं आता है, बस खाली एक लैंग्वेज। देखो यहाँ नया, किसी ठोस में बाहर की ओर उभरे दो गोलीय पृष्ठ होंगे, ठीक है, किसी लेंस में बोल रहा है तो यहाँ लेंस है तो उसको क्या कहेंगे, तो बाहर में दो गो उभरा है ऐसे और ऐसे, तो कौन सा लेंस हुआ है, कौन सा लेंस है, जल्दी बताओ। यस, ये द्वि उत्तल लेंस है या उत्तल लेंस भी बोलते हैं। अब दोनों घोंसल है तो क्या बोलेंगे, अवतल लेंस बोलेंगे, ठीक है। दो ही को तो पढ़ना ही है और तो पढ़ना ही नहीं है तुम लोगों को। किसी गोलीय दर्पण की फोकस दूरी उसकी वक्रता त्रिज्या की क्या होती है, तो गोलीय दर्पण बोल रहा है, गोलीय दर्पण ऐसे लिखाएंगे तो ऐसे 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 करके काट देंगे, ठीक है। तो मान लो कि गोलीय दर्पण में दो पढ़ना है, अवतल दर्पण और उत्तलवा दर्पण। तो तुम जानते हो कि यही क्या है, सेंटर ऑफ कर्वेचर है, यानी कि वक्रता केंद्र, और ये है तुम्हारा P, और यहां से यहां का बीच की दूरी क्या आता है, R, और इसको बोलते हैं A, फोकस दूरी। तो बोल रहा है कि गोलीय दर्पण की फोकस दूरी जो है, यहां से यहां का जो दूरी है वो यहां से यहां का दूरी का क्या हुआ, तो सब तो जानबे करते हो तुम लोग, ये तो सबसे आसान क्वेश्चन है और मैं बेकारे में बना दिया, तुम सबको पता है। क्या पता है कि आर बटा दो बराबर क्या होता है, एफ। इस सबको पता है, मैं बता रहा हूं सबको पता है, कहीं भी मैं पूछ देता हूं एकदम फट से जवाब दे देता है। तो इससे भी क्वेश्चन तुमको पूछ देगा, बोलेगा वक्रता त्रिज्या 20 सेंटीमीटर है तो फोकस बता दीजिए, तो फोकस क्या हो जाएगा तुम्हारा 10 सेंटीमीटर, ठीक है। इस तरीके से आंसर हो जाएगा। तो बहुत आसान क्वेश्चन है। अभिसार दर्प, अभिसारक दर्पण, अभिसारी दर्पण किसे कहते हैं? तो दर्पण देखो यहां पर एक हो गया तुम्हारा अवतल दर्पण और दूसरा क्या हो गया, उत्तल दर्पण हो गया ना। तो ये क्या करता है, ये ऐसे मोड़ देता है, यहां पर क्या करता है, मोड़ देता है प्रकाश को, इसीलिए इसको बोलते हैं अभि, अभिसारी और अपसारी, अभिसारी अभिसारी और अपसारी अपसारी, ठीक है। तो अभिसृत कर देता है, मतलब एक पॉइंट पर इसको मोड़ देता है, एक पॉइंट पे क्या कर देता है, मोड़ देता है, इसलिए इसको बोलते हैं अभिसारी दर्पण, अभिसारी दर्पण। और यहां पर ये वाला क्या होता है, इधर इधर चल जाता है, इधर चल जाएगा, इसलिए इसको बोलेंगे अपसारी। उल्टी पलटी बन रहा है, कोई बात नहीं है, अपसारी, क्या बोलेंगे, अपसारी। तो यहां पर तो एक होता है अभिसारी दर्पण जो कि उसको एकदम एक पॉइंट पे मिला देता है। तो अभिसारी दर्पण किसे कहते हैं, अभिसारी दर्पण कहते हैं, जल्दी बताओ, अवतल दर्पण को। ठीक इसी तरीके से उत्तल लेंस को उत्तल लेंस को भी अभिसारी लेंस कहते हैं। ये दोनों याद रखना, अवतल दर्पण और उत्तल लेंस एक ही तरीके का होगा। जो हम लोग रे डायग्राम बनाते हैं, किरण आरेख खींचते हैं, देखना तुम लोग एकदम एक जैसा एग्जैक्ट होता है, ठीक है। एग्जैक्ट माने एक दर्पण है, एक लेंस एक ही जैसा होगा। अरे भाई एक जैसा याद करने के लिए होगा, ये मैं बता रहा हूं। दूसरा, जो उत्तल दर्पण है और अवतल लेंस है, उन दोनों का सब चीज लगभग एक होगा याद करने के लिए। तो उत्तल दर्पण क्या होता है? अपसारी होता है। तो अवतल लेंस क्या हो जाएगा? ये भी हो जाएगा अपसारी। बुझाया कि नहीं बुझाया? तो ऐसा करोगे तो चारों चीज वह याद हो गया, चारों का ढेरे चीज वह याद हो गया, नहीं याद हो गया? इस तरीके से पढ़ो, सब समझ में आएगा। चलो आगे बढ़ते हैं। उत्तल दर्पण को अपसारी दर्पण कहते हैं, ये तो पढ़ाइए ना दिए। गोलीय दर्पण की फोकस दूरी एवं उसकी वक्रता त्रिज्या में क्या संबंध है? अभी तुरंत पढ़ा दिया तुम्हें कि आर बराबर क्या होगा, टू एफ होगा। आर बराबर क्या हो जाएगा, टू एफ हो जाएगा, या फिर एफ बराबर क्या हो जाएगा, आर बटा दो हो जाएगा। दोनों में से कोई भी आंसर हम लोग कर सकते हैं, या फिर कोई मान दिया रहेगा तो उसको भी हम लोग कर सकते हैं। जैसे यहां पर देख सकते हो आर बराबर बीस है तो एफ बराबर क्या हो जाएगा, दस हो जाएगा, ठीक है। उस दर्पण की फोकस दूरी क्या होगी जिसका वक्रता त्रिज्या बत्तीस है? तो इसका आंसर को तुम डिस्क्रिप्शन में लिखो। अरे तुम डिस्क्रिप्शन में कैसे लिख सकता है, तुम कमेंट में ना लिखेगा, डिस्क्रिप्शन में लिखा, डिस्क्रिप्शन में मैंने पीडीएफ का लिंक दिया हुआ है, तो वहां से पीडीएफ का लिंक तुम ले सकते हो। और तुमको यदि कुछ कमेंट करना, बढ़िया बढ़िया कमेंट एकदम करना, एकदम अरे गुरुजी एकदम एक नंबर पढ़ाते हैं, बहुत मस्त पढ़ाते हैं, और गुरुजी जो है सो बहुत सुंदर समझाते हैं, और गुरुजी जो है सो बहुत बढ़िया एकदम टनाटन पढ़ाते हैं, ऐसा ऐसा लिखना, ठीक है। और लिखना कि गुरुजी बहुत हैंडसम है, ऐसे भी लिख देना, ठीक है, सब चीज लिख देना। और लिखना कि गुरुजी जो समझाते हैं वो कहीं नहीं भुलाते हैं, हाँ ये सब लिखेगा। और एक चीज और, इसको शेयर भी करना अपना वीडियो जो देख रहे हो। गोलीय दर्पण के ज्यामितीय केंद्र को क्या कहते हैं? तो गोलीय दर्पण है उसका ज्यामितीय केंद्र। तो देखो गोलीय दर्पण क्या होगा, या तो अवतल हो जाएगा या तो उत्तल होगा। यही ज्यामितीय केंद्र को क्या बोलेंगे, उसका ध्रुव कहेंगे, याद रखना। वीवीआई क्वेश्चन है उसका, वीवीआई क्वेश्चन है, महा वीवीआई क्वेश्चन है, क्योंकि ये ध्रुव भी तुमसे पूछता है कि ध्रुव किसे कहते हैं। ध्रुव और वक्रता केंद्र को मिलाने वाली रेखा को क्या कहते हैं? यहां देख सकते हो ये जो ध्रुव है और इन्हें वक्रता केंद्र है, सी है, इसको मिलाने वाली रेखा को क्या कहते हैं, मुख्य अक्ष कहते हैं। क्या बोलते हैं, मुख्य अक्ष। कहने चल गया, देखो यहाँ मुख्य अक्ष है, ठीक है, यही कहते हैं। प्रकाश की किरणें गमन करते हैं तो सीधी रेखा में, ये तो जानते ही हो। इसके बाद प्रकाश तरंग उदाहरण है, तो प्रकाश तरंग बच्चा लोग विद्युत चुंबकीय तरंगे होती हैं। यहां देख सकते हो, यही देखो प्रकाश तरंगे क्या है, विद्युत चुंबकीय तरंगे होती है, जो कि जो कि यहां पर तुम उसका वेव लेंथ मैंने एक दिखा दिया है ताकि तुमको यहां पर कुछ समझाया जा सके। तो देख सकते हो जो प्रकाश तरंगे हैं उसका अलग अलग वेवलेंथ के कारण अलग अलग, यानी कि प्रकाश का तरंग दैर्ध्य क्या होता है, अलग अलग होता है, जिसमें उसका नाम भी क्या होता है, अलग अलग होता है। तो यहां देख सकते हो जैसे कि गामा रेज, एक्स रेज, ये देख सकते हो ना, इसका तरंग दैर्ध्य क्या है, अलग अलग है सबका, और इस कारण से ये अलग अलग प्रकार के यहाँ पर वेव होते हैं, यानी कि तरंगे होती हैं। उसी में विजिबल देख सकते हो, ये है विजिबल जिसको विबग्योर कहते हैं, और वह हम लोग क्या कर सकते हैं, देख सकते हैं। ये सब मैंने बताया है चैप्टर नंबर नेक्स्ट चैप्टर में, ठीक है, तो उसको तुम लोग देख सकते हो।
काल्पनिक बनता है और कैसा बनता है, सीधा बनता है। एकदम याद तो किया हुआ है, रटा हुआ है तुम्हारा, तो दिक्कत क्या है। अवतल लेंस द्वारा किसी वस्तु का हमेशा किस प्रकार का प्रतिबिंब बनता है यार? छोटा बनता है, सीधा बनता है। और बोलो।